कोविट 19 पॉजिटिव होने के बाद अपने शो से रिप्लेस हुई ये पॉपिलर अक्ट्रिस सीरियल छोटी सरदार्दी में होने वाली थी धमाकेदार एंट्री रिप्लेस होने पर दिया बड़ा बयान कौन है ये अक्ट्रिस और क्या है पूरी खबर आएए जानते हैं कोविट की वज़े से जहां दुनिया इधर की उधर हो गई जिसका बूरा असर आम जनता पर पड़ा वही टेलिविजन इंडुस्ट्री में कई फेर बदल हुए कई बड़े शोस ओफ एर हुए तो कई सारे स्टार्स रिप्लेस हो गए अपनी शोसे ऐसा ही कुछ हुआ सीनियर एक्रिस विभा चिबर के साथ छोटी सरदार्नी में विभा की एंट्री होने वाली थी लेकिन अब वो ये शो नहीं कर रही है दरसल विभा कोरोना पॉजिटिव पाई गई है लेकिन शो में एंट्री लेने पर आज तक से खास बाचीत में विभा चिबर ने कहा मैं बिल्कुल ठीक हूँ मुझे कुछ भी नहीं हुआ है डॉक्टर ने मुझे बोला है कि ये डेड कोविड है क्योंकि जब मैंने टेस्ट करवाया तब नेगिटिव आया था और फिर जब मुझे दोबारा शूटिंग पर जाना था तब मैंने दोबारा टेस्ट करवाया था तो उसमें वो पॉजिटिव आया उस वक्त अगर मैं बाहर जाती तो ये खबर फैल जाती जरा सा भी कुछ होता तो मैं खुद ही शूट पर नहीं जाती वैसे भी आज कल कुछ ना हो फिर भी उसके नाम से ही डर लग जाता है बता दे कि विभास सीरियल छोटी सरदार्णी में एक नए अंदास में एंट्री करने वाली थी लेकिन अब बुर्शो का हिस्सा नहीं होंगी उन्हें रिंकु धवन ने रिप्लेस किया है इस पर उन्होंने कहा छोटी सरदार्णी के लिए मैंने खुद ही मना कर दिया है मेरा बहुत कट्टू कट हो रहा था और पहले भी ओफर आया था तो मैंने सोचा कर लीती हूँ लेगन फिर मैनेश नहीं हो पाया कोविट की वज़े से कई स्टास जैसे अदिती गुपता अनुपमा से अवनित को और आला दिन से अपने चलते शो से अलविदा के दिये वो कहते है ना जान है तो जहां है क्या कहना है आपका इस खबर को लेकर बताए हमें कॉमें सेक्शन में और टेलिविजन की सारी ताजातरीन खबरों के लिए देखते रहे टेली मसाला और फॉलो करें हमें फेसबूक और इंस्टेग्राम पर